जय श्री राम दोस्तों, जानेंगे जन्म कुंडली के पंचम भाव के बारे में। पंचमेश जन्म कुंडली के सभी बारह भाव में किस प्रकार का फल प्रदान करते हैं। हम सभी जानते हैं कि जन्म कुंडली के बारह भावों में कोई भी ग्रह एक समान फल नहीं देता है, वह अलग-अलग फल प्रदान करता है, भाव के अनुसार फल प्रदान करता है, ग्रह पर आने वाली दृष्टियों के अनुसार फल प्रदान होता है। अब इसी को हम जानेंगे। जन्म कुंडली का पंचम भाव किस चीज का होता है, जन्म कुंडली का पंचम भाव। और इससे पहले आपको जानना होगा कि आपके पंचमेश कौन है। इसे जानने के लिए आपको अपना पंचम भाव देखना होगा। अपनी जन्म कुंडली खोलिए और पंचम भाव को देखिए। यहाँ पर कौन सी राशि लिखी है, कौन सा नंबर लिखा है। ज्योतिष शास्त्र में एक से लेकर बारह तक राशियों को नंबर दिए गए हैं। जैसे पहले नंबर की राशि मेष राशि है, वहीं पांचवें नंबर की राशि सिंह है और यह फिक्स है, हमेशा ये ऐसे ही रहती हैं। वहीं नौवें नंबर की राशि धनु है, धनु के स्वामी देवगुरु बृहस्पति हैं। मैंने आपको बताया पांचवें नंबर की राशि सिंह है, सिंह के स्वामी सूर्य हैं। तो इस kundli mein panchmesh बने सूर्यदेव, सूर्यदेव बने इस कुंडली के पंचमेश। ऐसे ही आपको देख लेना है Aapki Kundli में कौन है, और उसके बाद आपको इस फल कथन को देखना है। जन्म कुंडली के पंचम भाव को शिक्षा, संतान का भाव कहा जाता है। इस भाव के स्वामी को पंचमेश कहा जाता है। ज्योतिष में पंचम भाव उच्च शिक्षा, संतान, प्रेम एवं टैलेंट का होता है। कुंडली के अलग-अलग भाव में बैठकर पंचमेश अलग-अलग फल प्रदान करता है। तो दोस्तों आइए जानते हैं जन्म कुंडली का पंचम भाव का स्वामी जन्म कुंडली के सभी बारह भाव में किस प्रकार का फल प्रदान करता है। जब जन्म कुंडली का पंचमेश पहले घर में आकर बैठा हो तो ऐसी स्थिति में जातक बुद्धिमान होता है, वह सटीक निर्णय क्षमता वाला होता है। ऐसा जातक निर्णय करने में माहिर होता है। ऐसा जातक न्यायाधीश हो सकता है या ऐसा जातक मंत्री पद तक पा सकता है। पंचमेश के पीड़ित होने की अवस्था में जातक को कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ऐसा जातक कुटिल होता है। अत्यंत ही बुद्धिमान होने के चलते ऐसा जातक धोखेबाज होता है, बुरे कर्मों में लिप्त रहते हैं ऐसे जातक।
जब जन्म kundli mein panchmesh दूसरे घर में बैठा हो तो ऐसी स्थिति में जातक को यह अच्छे जीवन साथी और एक अच्छे संतान की प्राप्ति करवाता है, गुणवान संतान की प्राप्ति होती है ऐसे जातक को। वहीं सरकार से ऐसे जातक को भौतिक लाभ प्राप्त होते हैं। इनके ज्योतिषी बनने की संभावना होती है ऐसे जातकों की। ऐसे जातक अत्यंत ही बुद्धिमान होते हैं। जिन व्यक्तियों का पांचवें घर का स्वामी दूसरे घर में बैठा हो, यदि यह पीड़ित हो तो ऐसी अवस्था में जातक को विपरीत परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है। जब जन्म kundli में पांचवें घर का स्वामी तीसरे घर में बैठा हो, ऐसी स्थिति में पंचमेश के तृतीय भाव में होने से जातक को कई सारे भाई और संतान का सुख मिलता है, किंतु तृतीय भाव के स्वामी और पंचमेश के पीड़ित होने पर जातक को भाई एवं संतान से परेशानी उठानी पड़ती है। वहीं जब पंचम भाव का स्वामी चतुर्थ भाव में बैठा हो तो ऐसी स्थिति में पंचमेश के चतुर्थ भाव में होने से जातक के जीवन में अधिक समस्याएं नहीं आती हैं। इनकी माता की दीर्घायु होती है। यह शिक्षा एवं किसी मंत्री या प्रभावी शख्सियत के सलाहकार बनते हैं। चतुर्थ भाव के प्रबल होने की दशा में जातक को पुत्री की प्राप्ति होती है, किंतु चतुर्थ भाव के पीड़ित होने की दशा में इनकी संतान की जल्दी मृत्यु की संभावना है। जब पंचमेश पंचम भाव में ही स्थित हो, ऐसी स्थिति में पंचमेश के पंचम भाव में होने से ग्रह स्वग्रही होगा, जो जातक की शिक्षा, संतान एवं व्यवसाय के लिए बहुत ही शुभ होगा। जातक को अनेक पुत्रों की प्राप्ति होती है। यह किसी धार्मिक संस्था के प्रमुख हो सकते हैं एवं मान्य शास्त्र व गणित में निपुण होते हैं। जब जन्म kundli mein panchmesh छठे घर में बैठे हों, पंचमेश की षष्ठ भाव में स्थिति संतान एवं शिक्षा के लिए अच्छी नहीं मानी जाती है। ऐसे जातकों के अपने पुत्रों से अच्छे संबंध नहीं होते हैं। ग्रह की अशुभ स्थिति होने पर जातक के चाचा या मामा कोई प्रभावी व्यक्ति हो सकते हैं, किंतु ग्रह की अशुभ स्थिति में जातक अपने चाचा मामा के परिवार में से किसी को गोद ले सकता है, यह संभावना बनी रहती है। जब जन्म kundli में पंचम भाव का स्वामी सातवें भाव में बैठा हो, तब यह किस प्रकार का फल प्रदान करता है? पंचमेश के सप्तम भाव में होने से जातक धनी, प्रभावी और निपुण होते हैं। यह ओजस्वी व्यक्तित्व के होते हैं एवं इनका पुत्र विदेश में निवास करता है। ऐसे जातक को अपने जीवन साथी से बहुत प्रेम होता है, किंतु सप्तमेश के पीड़ित होने की स्थिति में जातक के निसंतान होने की संभावना होती है। यदि सप्तमेश पीड़ित हो। पांचवें घर के स्वामी का आठवें घर में किस प्रकार का फल रहेगा, अब हम इस विषय में चर्चा करेंगे। पंचमेश के अष्टम भाव में होने से जातक कर्ज के कारण अपनी संपत्ति खो सकता है। इनके पारिवारिक जीवन में कई समस्याएं बनी रहेंगी। वह फेफड़े से जुड़े किसी रोग से ग्रस्त रह सकते हैं। ऐसे जातक जीवन में दुखी और उदास रहते हैं। अब हम जानेंगे पांचवें घर का स्वामी जब नौवें घर में बैठा हो। पंचमेश जब नवम भाव में बैठता है, पंचमेश के नवम भाव में होने से जातक सामाजिक कार्य और दूसरों को आश्रय देने का कार्य करते हैं। ऐसे जातक पेशे से शिक्षक होते हैं। इनका पुत्र वक्ता एवं लेखक बनता है, किंतु पंचमेश की अशुभ स्थिति होने पर जातक को जीवन में बड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। वहीं पंचमेश के दसम भाव में होने से किस प्रकार का फल आपको मिलेगा, अब इस विषय में हम चर्चा करेंगे। पंचमेश के दसम भाव में होने से राजयोग का निर्माण होता है। ऐसे जातकों का कैरियर उनकी शिक्षा से निर्धारित होता है। ऐसे जातक सुप्रसिद्ध, धार्मिक एवं संपत्तिवान होते हैं। पंचमेश के निर्बल होने की स्थिति में जातक को शिक्षा एवं व्यवसाय में हानि होती है। यदि पंचमेश ग्यारहवें भाव में बैठा हो, पंचमेश के एकादश भाव में होने से जातक धनी, निपुण और सहायक होते हैं। यह लेखक बनते हैं। इन्हें अपने पुत्रों से लाभ मिल मिल सकता है। पंचमेश के पीड़ित होने की स्थिति में इन सुखों में कमी आती है। जब जन्म kundli mein panchmesh बारहवें घर में बैठे हों, पंचमेश के द्वादश भाव में होने से जातक संत बनकर धार्मिक जीवन व्यतीत करते हैं। यह आध्यात्मिक जीवन जीते हैं। यह अपने पूरे जीवन में सत्य की खोज करने में व्यस्त रहते हैं एवं अंत में इन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। ऐसे जातक अत्यंत ही धार्मिक होते हैं, गुणवान होते हैं और एक महान संत होते हैं।
तो यह था जन्म kundli के सभी बारह भाव में पंचमेश का किस प्रकार का फल रहता है, यह हमने आपको बताने का प्रयत्न किया। यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ताकि हम निरंतर आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाते रहें। आप सभी के ऊपर भोलेनाथ की कृपा सदैव बनी रहे। हर हर महादेव। नमस्कार।